Hey guys, welcome to my channel and I hope you all are doing well. So आज की वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ इस प्रोडक्ट का रिव्यू। ये है Oxylife bleach. Now ये ब्लीच मैंने पहले भी यूज़ की है and I really love the result. So आज की वीडियो में आपके साथ शेयर करूंगी इसका रिव्यू। Now मैंने ऑलरेडी एक डिटेल वीडियो बनाया हुआ है ब्लीच के ऊपर, जिसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, आप ज़रूर चेक करना because इसमें मैंने कुछ टिप्स प्रोवाइड की है जो आपके लिए जानना ज़रूरी है। सो प्लीज़ उस वीडियो को ज़रूर चेक करना। नाउ बात कर लेते हैं इस ब्लीच के बारे में। सो, इसकी एम आर पी है फोर्टी टू रुपीज़। इसको मैंने फार्मेसी से खरीदा था एंड ये वाला जो पैक है ये वन टाइम यूज़ है। इसमें आपको बड़ा भी पैक मिल जाएगा। सो, आप चाहो तो ऑनलाइन भी खरीद सकते हो, मैं उसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दूंगी, तो आप चेक कर लेना। नाउ बात कर लेते हैं कि इसमें आपको क्या क्या मिल जाता है। सो, इसमें आपको मिल जाता है ये तीन चीज़ें। ये है क्रीम ब्लीच, ये है एक्टिवेटर एंड ये है पोस्ट ब्लीच क्रीम। Now इसको मिक्स करने के लिए आपको एक छोटा सा स्पैचुला भी मिल जाता है। एंड येस गाइस, इस वीडियो में आपके साथ ज़्यादा टिप्स शेयर नहीं करूंगी because मुझे ये वाला वीडियो शॉर्ट रखना है। तो चलिए let's get started with the demo.
All right, तो सबसे पहले हमें यहाँ पे एक्टिवेटर एंड क्रीम को मिक्स करना है एंड इन दोनों को मिक्स करने के लिए मैं ये सेम कंटेनर यूज़ कर रही हूँ। याद रहे, आप कोई भी मेटालिक कंटेनर मत यूज़ कीजिए, आप नॉन मेटल कंटेनर या नॉन मेटल स्पून का ही इस्तेमाल कीजिए। एंड मैं यहाँ से स्पैचुला की हेल्प से इसे अच्छे से मिक्स कर लूँगी। आपको इसे तब तक मिक्स करना है जब तक कि एक्टिवेटर के ग्रैन्यूल्स कम्प्लीटली डिजॉल्व ना हो जाए। एंड येस, आप इस मिक्सचर को स्टोर करके नहीं रख सकते, आपको इसे तुरंत ही अप्लाई करना होगा। नाउ मैं इसी सेम स्पैचुला की हेल्प से इस तरीके से मिक्स कर रही हूँ, आप देख सकते हो। नाउ इस ब्लीच को मैं अपनी फिंगर की हेल्प से ही अपने फेस पे अप्लाई कर लूँगी। आप चाहो तो यहाँ पे स्पैचुला या फिर ब्रश का भी यूज़ कर सकते हो, बट फिंगर से काफ़ी अच्छे से अप्लाई होती है। एंड यहाँ पे आपको आपका eye area and hair line avoid करनी है। And yes guys, bleach use करने से पहले आप पैच टेस्ट ज़रूर कीजिए because you never know कि आप कौन सी चीज़ों से एलर्जिक हो सकते हो। यहाँ पे मेरी स्किन है नॉर्मल एंड ये वाली ब्लीच मुझे काफ़ी अच्छे से सूट करती है। ब्लीच थोड़ा सा आपको इरिटेट करेगी, घबराने की कोई बात नहीं है, बट अगर आपको ज़्यादा इरिटेशन हो या ज़्यादा बर्न करे आपकी स्किन, तो आप इसे सिंपली वॉश कर लीजिए। मैंने अपने फेस पे अच्छी तरीके से ब्लीच अप्लाई कर ली है। नाउ मैं अपने नेक पे भी अप्लाई कर लूँगी इस तरीके से, because हम नहीं चाहते कि हमारा नेक का कलर एंड फेस का कलर अलग लगे। Now leaflet में दिए गए टाइम के अकॉर्डिंग आप इस ब्लीच को रखें। अगर आपकी स्किन मीडियम है तो आप इसे टेन मिनट्स के लिए रखें, अगर आपकी स्किन फेयर है तो आप इसे फिफ्टीन मिनट्स के लिए रख सकते हैं। मैंने यहाँ पे रखा था फिफ्टीन मिनट्स के लिए एंड then इसे वॉश कर दिया था। सो, ये है मेरा फेस वॉश करने के बाद आप डिफरेंस देख सकते हो, आप रिवाइंड करके वीडियो को देख लीजिए एंड मुझे काफ़ी अच्छा डिफरेंस दिख रहा है यहाँ पे।
अब बारी आती है पोस्ट ब्लीच क्रीम की। तो यहाँ पे मैं अपने पाम में ये पोस्ट ब्लीच क्रीम ले रही हूँ। ये क्लियर जेल टाइप है, इसकी कंसिस्टेंसी थोड़ी सी थिक है एंड मैं इसे अपने पूरे फेस एरिया, नेक एरिया पे अप्लाई कर दूँगी। जहाँ जहाँ आपने ब्लीच अप्लाई किया है आपको वहाँ इसे अप्लाई करना है कुछ इस तरीके से। एंड आपको इसे मसाज नहीं करना है, आपको बस इसे सिंपली अप्लाई कर देना है। और अगर आपकी स्किन सुपर ड्राई है तो आप इसके ऊपर मॉइस्चराइज़र भी यूज़ कर सकते हो एक्स्ट्रा हाइड्रेशन के लिए। सो मैं इसे इस तरीके से अप्लाई कर दूँगी। Now post bleach cream apply करने के बाद आप मेरे फेस पे ये वाला ग्लो देख सकते हो। काफ़ी अच्छे से आपकी स्किन को हाइड्रेट करती है ये वाली post bleach cream. So I really love this glow.
So so, आज के वीडियो के लिए बस इतना ही। I hope आपको पसंद आया होगा आज का वीडियो। सो please मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना, इस वीडियो को लाइक एंड शेयर कर देना आपके फ्रेंड्स के साथ। तो मैं मिलती हूँ मेरे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, Stay blessed.